हेलो गाईज, वेलकम बैक टो माई चैनल, ब्यूटी और फैशन गाईड, मैं हूँ मोसुमी और मैं आज आपको साथ दो क्लिंजिंग मिल्क के बारे में बात करने वाले हूँ सो गई आपको पता ही है कि समर का सिजन अभी चल रहा है और इस सिजन में हमारा जो स्किन है वो बहुत ज्यादा डल हो जाता है इसलिए एक अच्छा सा क्लिंजिंग मिल्क यूदे होगता है जो हमारे स्किन से ओल और डर्ट को दूर रख सके इसलिए मैं आज आपको साथ दो cleansing milk शेयर करने वाले हूँ और बताने वाले हूँ कि इन दोनों cleansing milk में से कौन सा cleansing milk हमारे लिए सबसे ज्यादा अच्छा है और क्योंकि ये दोनों cleansing milk ही dermatologically tested है और पैराबन free है इसलिए इसमें कोई भी sidevix बगरा नहीं है और scholar का लड़की दोनों ही easily use कर सकते हैं तो भी चलिए उदारूकर वीडियो को start करते हैं वीडियो को start करने से पहले मेरे इस वीडियो को like जरू कर देना और इस तरफ जो लाल करी subscribe बटन है उसे भी प्रेस कर देना आपको तो पता ही है कि मैं ऐसे ही किसी पोड़क को अपलोशा शेयर नहीं करती पहले मैं उसे खुद यूज करते हूं उसके बाद उसको अपलोशा शेयर करती हूं तो मैं आज आपको साथ जिस पोड़क को शेयर करने बाले हूं वो है ये दोनों cleansing milk अप लोग देख सकते हैं ये दोनों cleansing milk तो पिर चलिए पहले बात कर लेते हैं एक एक करके इन दोनों के price quantity और packaging के बारे में आप बात कर लेते हैं Biotic Cleanser के बारे में इसका प्राइज है 170 रुपीज यहाँ पर लिखा हुआ है आप लोग देख सकते हैं लेकिन मैंने इसको 120 रुपीज में पर्चेस किया है और मैंने इसको purple.com से पर्चेस किया है आप लोग चाहे तो इसको purple amazon nike कहीं से भी पर्चेस कर सकते हैं मैं purple amazon nike सब जो आका लिंक रिस्क्रिप्शन में दे दूंगे आप लोग चेक कर लेना और इसका जो क्वांटिटी है वो है 120 ml यहाँ पर लिखा हुआ है चोटा-चोटा करके आप लोग देख सकते हैं और इसका जो पैकेजिंग है वो कुछ इस तरीके से है इसक नारा जो मेन इंग्रीडेंट है वो यहां से निकलेगा बेसिकली अप लोग देख सकते हैं इस प्रोड़क्त का जो नाम है वो है बायोटिक एडवांस आयुरबेदा बायो बार्बेरी हाइडरेटेट क्लींजर आप लोग देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है और यह अगर आप लोग का स्किन और ली आप लोग का इसबते हैं वे यह अगर आप लिफट आप सकते हैं और इसक जो मेन उन ग्रीडियेंट है वो यहाँ पे दिया हुआ हुआ है बड़ा बड़ा करके अप सकते हैं और ये जो प्रोड़क्त है अईरवेदिक रेसिपे का-100% आप लोग देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है हाँ भी हई लिखा हुआ है 100% इसहेंपे इसughter do этого 200 of the body जो प्रोडाक्स होते हैं बहुत ज्यादा अच्छे होते हैं और इसमें कोई भी साइड एपेक्स बगएरा नहीं होते क्योंकि यह 100% आयुर्वेदिक रेसिपी से बना हुआ होते हैं अब चलिए मैं इसका जो टेक्स्चर है आप लोग के साथ दिखा लेती हूं इसका जो टेक्स्चर है आप लोग देख सकते हैं एकदम ही क्रीमी है और इसका जो कलर है वो एकदम वाइट कलर में है क्योंकि यह एक लिंजिंग मिल्क है इसलिए इसका जो कलर है वो वाइट कलर में है अप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से यह एकदम ही क्रीमी है ज अग्त्म बेरी जैसा अगी जो बहुत हि ही अच्छा वाला स्मेल है अब चलिए देख लेते हैं इसको कैसे करना है सको बाड़े में डिटेल्स में डीजना चैले सकते हैं अब बात कर लेते हैं आई यॉर क्लींजिंग मिलक के बारे में आप लोग देख सकते इसका जो प्राइज है वो है 50 रूपीज फो यहाँ पर लिखा हुआ है चोटा-चोटा करके यहाँ पर लिखा हुआ है 50 रूपीज और मैंने इसको नॉर्माल कस्मेटिक स्टोर से पर्चेस कर सकते या फिर ओनलाइन भी पर्चेस कर सकते हैं यह फ्लिपकार्ट और Amazon में एविलेबल है मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी आप लोग चेक कर लेना और इसका जो क्वांटिटी है वो है 100 ml यहां पर लिखा हुआ है चोटा-चोटा करके आप लोग देख सकते हैं 100 ml और मैं आप लोग को यह जो प्रोड़क्ट है यह और भी काफी सारे क्वांटिटीज में एविलेब है जैसे मैंने 100 ml यह 150 ml 200 ml में भी एविलेबल है आप लोग को जो साइस पसंदों आप लोग इसको पर्चेस कर सकते हैं और इसका जो नाम है वो है आयूर हलबल नेचरल स्किन ग्लो मॉस्चरा 양 यहां आप लोक देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है यहांपर चोटा-चोटा करके लिखा है यायि अगर वनों का इसको यूज कर सकते हैं अगर अगर और का त्यों डाय है तो भी आपलोग इसको इजी cambiar सकता है कोई भी प्रोब्लेम बाली बात नहीं है अब मैं आपलोगों को इसकाक टैक्सचुर है बो दिखा देती हूं इसका जो texture है आप लोग देख सकते हैं एकदम ही creamy है और इसका जो color है वो काफी हद तक white color में है क्योंकि ये cleansing milk है इसलिए इसका जो color है वो ऐसे white color में है और इसका जो smell है वो बहुती ज्यादा प्यारा एकदम rose petal वाला smell है बहुती अच्छा बहुती प्यारा वाला smell है ये हम जब अपने skin पर apply करेंगे ये ना ही हमारे skin से oil और dirt को remove करेगा बलके एक हलका सा जो smell है इसका बो भी ये हमारे face पर छोड़के जाएगा इस पोड़क के बारे में भी मैंने details में एक video बनाया हुआ है इसको कब यूज करना है किस तरीके से यूज करना है कितने quantities में यूज करना है वो मैं i button पर दे दूंगे और description में दो number पर दे दूंगे अप लोग चेक कर लेना सो गाईस इन दोनों क्लिंजिंग में से जो मेरा वाला फेबरेट है वो है बायो टिक का क्यूंकि बायो टिक से हम ना ही सिर्फ अपने face को क्लीन कर सकते हैं बलकि इस से हम अपने make-up को भी remove कर सकते हैं ये हमारे make-up को भी remove करने में हमारी मदद करता है और क्यूंकि बायोटिक एक बहुत ही अच्छा ब्रैंड है इसलिए इसमें कोई भी साइडवेक्स बगेरा नहीं है और इन दोनों प्रोड़क को ही लड़का लड़की दोनों ही इजिली यूज़ कर सकते हैं कोई प्लबन बाली बात नहीं है लेकिन मुझे जो पसंद है वह है बायोटिक बार्बेरी कलींजर इस से हम अपने मेकप को भी रिमुव कर सकते और हमारे ओल डर्ट को भी इजीली रिमूव कर सकते हैं काफी तक जिनको आयूर को बहुत पसंद है उनके स्किन में बहुत ज्यादा सूट करता है तो आप लोगों को जो वाला पसंद हो अप लोग उसको पर्चेस कर सकते हैं मैं इन दोनों प्रोड़क्ट के ही बाइ में दे दूंगे अप लोग चेक कर लेना अगर आप लोगों को मेरा आज का क्लेंझिंग में मुझे मुझे रर बताना और सोरी बाइगुद सब्सक्राइब बटन उसेव आप लोग को नेक्स वीडियो उसके अपडेट मिलती रहे मेरे इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू